Welcome students, आज हम पढ़ेंगे Chemical Bonding में Valence Bond Theory part two. Valence Bond Theory के मुख्य बिंदु हमने इसके पहले जो वीडियो लोड किया था उसमें पढ़े थे। ये सिद्धांत हाइटलर व लंदन ने 1927 में दिया था और बाद में पॉलिंग और स्लेटर ने इसमें कुछ मॉडिफिकेशंस करके एक मॉडिफाइड थ्योरी दी जो linear combination of atomic orbitals पर आधारित है। इस सिद्धांत को समझने के लिए हम एक सरलतम एग्जाम्पल लेते हैं। दो हाइड्रोजन एटम्स के कॉम्बिनेशन या संयोग से H2 के एक अणु का बनना समझते हैं। हाइड्रोजन मॉलिक्यूल के फॉर्मेशन में दो परमाणु एटम्स, जैसा कि आप चित्र में देख सकते हैं, HA और HB, इनफाइनाइट या अनंत दूरी से एक दूसरे के पास आते हैं। वैसे तो सभी हाइड्रोजन परमाणु एक जैसे होते हैं, अर्थात उनके नाभिकों और इलेक्ट्रॉन में किसी भी तरह का कोई अंतर नहीं होता, लेकिन सुविधा के लिए और समझने के लिए हमने इन्हें अलग-अलग नाम दे दिए हैं। HA से संबंधित इलेक्ट्रॉन को हमने 1 से दिखाया है, चित्र में देख सकते हैं आप, और HB से संबंधित इलेक्ट्रॉन को हमने 2 से दिखाया है। साई ए और साई बी क्रमशः HA और HB के तरंग फलन या वेव फंक्शंस हैं। जब अनंत या इनफाइनाइट डिस्टेंस से ये हाइड्रोजन एटम्स HA और HB एक दूसरे के पास आते हैं तो इनके बीच में दो तरह के फोर्सेस या बल कार्य करते हैं। पहला है अट्रैक्टिव फोर्स या आकर्षण बल। अट्रैक्टिव फोर्स न्यूक्लियस ए और इलेक्ट्रॉन 1 और 2 के मध्य कार्य करता है, चित्र में देखिए। इसी तरह अट्रैक्टिव फोर्स या आकर्षण बल न्यूक्लियस बी और इलेक्ट्रॉन 1 और 2 के मध्य भी कार्य करते हैं। दूसरा जो बल है वो है रिपल्सिव फोर्स या प्रतिकर्षण बल। रिपल्सिव फोर्स या प्रतिकर्षण बल न्यूक्लियस ए और बी के मध्य कार्य करता है और इलेक्ट्रॉन्स 1 और 2 के मध्य भी रिपल्सिव फोर्स या प्रतिकर्षण बल ही कार्य करता है।
H2 molecule के फॉर्मेशन के प्रोसेस में हाइड्रोजन एटम्स HA और HB चित्र में आप देख सकते हैं, जैसे जैसे ये एक दूसरे के पास आते जाते हैं, इनके 1s orbitals के मध्य अतिव्यापन या ओवरलैपिंग होने लगती है। देखिए फिगर में हमने एस एस अतिव्यापन दिखाया है। यह अतिव्यापन तब तक बढ़ता जाता है जब तक कि उनके मध्य एक ऐसी स्थायी अवस्था न आ जाए जिसमें आकर्षण और प्रतिकर्षण बल एक दूसरे को संतुलित कर दें। इस प्रकार अतिव्यापन द्वारा बने बंध को हम सिग्मा बंध कहते हैं। देखिए फिगर में लास्ट में सिग्मा बंध बन रहा है और इससे बंधित दोनों परमाणु परस्पर मजबूती से बंधे हुए हैं। इस चित्र में पोटेंशियल एनर्जी और इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस के बीच एक ग्राफ प्लॉट किया हुआ है। दोनों हाइड्रोजन परमाणु के इलेक्ट्रॉनों का चक्रण एक ही दिशा में या विपरीत दिशा में हो सकता है। इन दोनों स्थितियों को एक एक कर समझते हैं। पहली स्थिति, कर्व फर्स्ट देखिए। जब इलेक्ट्रॉनों का चक्रण समानांतर होता है तो दोनों इलेक्ट्रॉनों के मध्य प्रतिकर्षण होने से सिस्टम की पोटेंशियल एनर्जी में लगातार वृद्धि होती रहती है और इस स्थिति में बंध निर्माण नहीं होता। अब दूसरी स्थिति देखते हैं। कर्व सेकंड देखिए। जब इलेक्ट्रॉनों का चक्रण विपरीत होता है तो सिस्टम की पोटेंशियल एनर्जी लगातार कम होती जाती है और एक निश्चित दूरी R0 पर सिस्टम की पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम हो जाती है। इस दूरी पर हाइड्रोजन एटम्स के बीच बॉन्ड बनता है। इसके बाद भी यदि हाइड्रोजन एटम्स को पास लाया जाता है तो इनके न्यूक्लियस के बीच रिपल्शन के कारण पोटेंशियल एनर्जी बढ़ती जाती है। H2 अणु के लिए वह दूरी जिस पर पोटेंशियल एनर्जी का मान न्यूनतम होता है, बंध दूरी होती है और इस दूरी से संबंधित पोटेंशियल एनर्जी को H2 अणु की बंध ऊर्जा कहते हैं। इस प्रकार बॉन्ड फॉर्मेशन के बाद यह पहचानना कठिन हो जाता है कि कौन सा इलेक्ट्रॉन HA का है और कौन सा इलेक्ट्रॉन HB का है।
हाइटलर एवं लंदन ने इसकी तरंग व्याख्या दी। यदि HA तथा HB से संबंधित इलेक्ट्रॉन क्रमशः 1 तथा 2 हैं तो H2 अणु की दो सहसंयोजक संरचनाएँ संभव हैं। First HA1 HB2, second HA2 HB1। यदि फर्स्ट तथा सेकंड संरचनाओं के वेव फंक्शंस क्रमशः साई फर्स्ट तथा साई सेकंड हो तो साई फर्स्ट बराबर psi A1 psi B2, psi second बराबर psi A2 psi B1। H2 अणु का वास्तविक तरंग फलन साई दोनों संरचनाओं के तरंग फलन के रेखीय संयोग से प्राप्त किया जा सकता है। अतः साई बराबर C1 psi first plus C2 psi second, psi बराबर C1 psi A1 psi B2 plus C2 psi A2 psi B1। यहाँ C1 व C2 स्थिरांक हैं और हाइड्रोजन के लिए C1 बराबर प्लस माइनस C2। यदि C1 बराबर 1 हो तो C2 बराबर प्लस माइनस 1 होगा। अतः उपरोक्त समीकरण में C1 बराबर 1 रखने पर साई के दो मान साई प्लस तथा साई माइनस संभव हैं। साई प्लस बराबर psi first plus psi second, psi minus बराबर psi first minus psi second. समीकरण दो व तीन से साई फर्स्ट व साई सेकंड के मान रखने पर साई प्लस बराबर psi A1 psi B2 plus psi A2 psi B1 और साई माइनस बराबर psi A1 psi B2 minus psi A2 psi B1। Energy graph वाले चित्र में कर्व फर्स्ट साई माइनस अबंधी अवस्था में लगने वाले प्रतिकर्षण बल को दर्शाता है, जबकि साई प्लस कर्व सेकंड बंधी अवस्था में लगने वाले आकर्षण बल को दर्शाता है। इस सिद्धांत द्वारा H2 अणु के लिए बंध ऊर्जा का परिकलित मान 72 किलो कैलोरी प्रति मोल और बंध दूरी का परिकलित मान 0.80 एंगस्ट्रॉम होता है। बंध ऊर्जा का प्रायोगिक मान 103.2 किलो कैलोरी प्रति मोल और बंध दूरी का प्रायोगिक मान 0.74 एंगस्ट्रॉम है। हम देख रहे हैं कि सैद्धांतिक तथा प्रायोगिक मानों में काफी ज्यादा अंतर है। सैद्धांतिक तथा प्रायोगिक मानों की इस असमानता को देखते हुए पॉलिंग तथा स्लेटर ने उपरोक्त सिद्धांत में सुधार किया।
पॉलिंग द्वारा किया गया सुधार। पॉलिंग के अनुसार कोवेलेंट स्ट्रक्चर्स फर्स्ट और सेकंड उनके अतिरिक्त दो अन्य आयनिक स्ट्रक्चर्स थर्ड और फोर्थ भी पॉसिबल है। Third ionic structure H A minus one two H B plus और fourth ionic structure H A plus H B minus one two. Structure third और फोर्थ इनके वेव फंक्शन साई थर्ड बराबर psi A one psi A two और साई फोर्थ बराबर psi B one psi B two. Psi ionic बराबर psi third plus psi fourth. Hydrogen अणु का कुल तरंग फलन साई संपूर्ण बराबर साई सहसंयोजक प्लस लैम्डा साई आयनिक। यहाँ लैम्डा एक स्थिरांक है। साई संपूर्ण बराबर psi first plus psi second plus lambda psi third plus psi fourth. Pauling के सुधार के बाद जो बंध ऊर्जा का परिकलित मान वह है 95.0 किलो कैलोरी प्रति मोल और बंध दूरी का परिकलित मान 0.74 एंगस्ट्रॉम। अब हम देखते हैं कि ये दोनों ही मान जो हमारे प्रायोगिक मान हैं उनके काफी नजदीक हैं। हम ये कह सकते हैं कि दो परमाणुओं के मध्य जब अपोजिट स्पिन वाले विपरीत चक्रण वाले अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स आपस में मिलते हैं तो वे ऑर्बिटल्स की ओवरलैपिंग या कक्षकों के अतिव्यापन द्वारा एक Covalent Bond बना लेते हैं।